Hi everyone, it's me Pooja. So welcome and welcome back to my channel Ps Styles में। तो आज की वीडियो होने वाली है Inderlok Thursday Patri Market की। तो Inderlok Thursday Patri Market वैसे तो आठ बजे लग जाती है और शाम के चार से पाँच बजे तक मार्केट लगी हुई होती है, लेकिन पिछली बार मार्केट बिल्कुल नहीं लगी थी और इस थर्सडे को मार्केट लगी थी, लेकिन ग्यारह बजे से पटरी मार्केट लगनी स्टार्ट हुई थी। तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, मैं अपडेट दे देती हूँ वहाँ पहुँचने के बाद कि मार्केट लगेगी या नहीं लगेगी। इस बार भी मैंने ऐसे ही किया था, मैं मार्केट पहुँच गई थी लेकिन उस टाइम पटरी मार्केट नहीं लगी थी, लेकिन मुझे पता चल गया था, मैंने भैया से पूछ लिया था और उन्होंने मुझे बताया कि पटरी मार्केट लगेगी। मैंने सबको अपडेट दे दिया था कम्युनिटी पोस्ट में कि आप मार्केट आ सकते हो, पटरी मार्केट का सारा कलेक्शन आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको सभी चीज़ें मिल जाती है, काफ़ी अफोर्डेबल रेंज में पटरी कलेक्शन पे आपको सभी सामान यहाँ पे मिल जाता है। तो चलते हैं वीडियो की तरफ और देख लेते हैं आज का कलेक्शन क्या कुछ हमें वीडियो को देखने को मिलता है। तो यहाँ पे एक भैया जी ने कुर्ती की सेल लगाई हुई थी, ये आपको मेन रोड पे मिल जाएगा, मेट्रो स्टेशन के नीचे जो कलेक्शन होता है उस साइड आपको ये वाले भैया जी यहाँ पे मिल जाएगी, ठीक है। दो सौ दो सौ रुपये में इनके पास काफ़ी अच्छा कुर्ती कलेक्शन था। इसमें आपको अनारकली वाली, काफ़ी फ्लेयर वाली कुर्ती, सारा मिक्स कलेक्शन था, कुछ स्ट्रेट कुर्ती भी थी और छोटे से लेकर सारे बड़े साइजेस भी अवेलेबल थे। तो दो सौ रुपये में आपको इस तरह की कुछ अनारकली कुर्ती मिल रही है, इतना बेस्ट कलेक्शन आपको अफोर्डेबल रेंज में यहाँ पे मिल जाता है। तो ये जितना भी कलेक्शन लगा हुआ है ना सब टू हंड्रेड रुपीज़ में। और ये चिकनकारी वाली देखिए कितनी प्रिटी लग रही है, एक से एक कुर्ती कलेक्शन अनारकली इसमें कलेक्शन था, प्राइस फिक्स था, सेल प्राइस था दो सौ रुपये। तो दो सौ रुपये में आपको इस तरह का कलेक्शन यहाँ पे मिल जाता है, बहुत ही अफोर्डेबल रेंज में आपको यहाँ पे सभी चीज़ें मिल जाती है। बस यहाँ पे आप कभी भी आते हो ना, अपने फ़ोन और पर्स का यहाँ पे आपको खासकर ध्यान रखना है, बिल्कुल भी नज़र नहीं हटानी है अपने फ़ोन और पर्स से, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे ना बहुत ज़्यादा क्राउड होता है, जिस वजह से बहुत ज़्यादा चोरी होती है, फ़ोन पर्स चोरी होते हैं। तो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है अपने फ़ोन और पर्स को संभाल के रखने की। इनके सामने एक भैया जी ने यहाँ पे बॉटल लगाई हुई थी, बहुत अच्छे टिफिन बॉक्स लगाए हुए थे, हंड्रेड रुपीज़ से स्टार्टिंग थी। इन चीज़ों को आप जब भी लेते हो ना तसल्ली के साथ चेक करके ही परचेस किया करो, ठीक है। अगर आप कोई टिफ़िन बॉक्स लेते हो उसको आप खोल के देखो अच्छे से, कहीं से कोई रिजेक्ट या टूटा हुआ तो नहीं है, उसके बाद परचेस किया करो, ठीक है। जल्दबाजी में चीज़ें मत खरीदा करो। तो यहाँ पे एक भैया जी ने देखिए इस तरह के शूज़ मिलेगी आपको, और ये विदाउट लेसेस हैं, सौ रुपये इनका प्राइस था। ये बीच रोड में एक भैया जी ने लगाए हुए थे सौ सौ रुपये में। और ये वाला स्लीपर कलेक्शन भी, फ्लैट स्लीपर कलेक्शन आपको सौ रुपये में मिल जाएगा। इसमें भी आपको काफ़ी सारे पैटर्न मिल रहे थे यहाँ पे देखने को। तो देखिए ये सारे ना अलग अलग डिजाइन की थी, सब आपको सौ सौ रुपये में ये मिल रही थी, ठीक है। ये जो मैं आपको दिखा रही हूँ ये आपको पचास रुपये में मिल रही थी, according to price fifty rupees में काफ़ी अच्छी थी वो वाली। और ये सारी फैंसी नेटेड कलेक्शन आपको हंड्रेड रुपीज़ में मिल जाएगा। अब मैं आ चुकी हूँ टावल वाले भैया जी के पास।
कलर निकल जाए, पानी ना सोखे, रुआ छोड़ जाए, धुला हुआ पीस वापस।
सौ रुपये सौ रुपये सौ रुपये सौ रुपये का देखो।
फुल गारंटी, फुल पैसा वसूल वाला माल है माल।
ये देखो सौ रुपये में देखो, बढ़िया बढ़िया दे रहे, बढ़िया बढ़िया दे रहे।
ओ बेटे यार लाए पैसा वसूल वाला माल।
ये सौ रुपये का दो है।
कॉटन वाले सिर्फ कलर पचास रुपए का केवल पचास रुपए का।
पचास का?
केवल पचास रुपए का।
ये पचास रुपए में मिल रहा है आपको ये वाला टॉवल।
भैया जी के पास टू टाइप्स की टॉवल थी। ये वाली टॉवल आपको सौ रुपये में मिल रही थी जो नीचे है, और प्रिंट वाली छोटी टॉवल थी वो साइज़ में थोड़ी सी छोटी थी, उसका प्राइस फिफ्टी रुपीज़ था। तो पचास रुपये सौ रुपये दोनों प्राइस में आपको टॉवल कलेक्शन यहाँ पे मिल जाता है। बिल्कुल इम्पोर्ट फैब्रिक में आपको यहाँ पे टॉवल कलेक्शन मिल जाता है। एक से एक कलर डिज़ाइन ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं। तो देखिए पचास पचास रुपये में एक दी यहाँ पे ख़रीद रही थी। तो देखिए उनके हाथ में कितना बढ़िया कलेक्शन था। मैंने कहा उन्हें, मैंने उन्हें कहा एक बार खोल के दिखाओ, इतनी प्रीटी मुझे ये वाली टॉवल लग रही थी। फिफ्टी रुपीज़ में मिल रही है, सौ रुपये में आपको दो टॉवल मिल जाएगी, आप ले सकते हो, बच्चों के लिए ले सकते हो। तो काफ़ी अच्छा कलेक्शन था, प्रिंट बहुत सुंदर सुंदर थे इसमें, सारे ही प्रिंट बिल्कुल ऐसे थे, खोल के देखने के बाद दिल कर रहा था परचेस कर लो, लेकिन मैंने यहाँ से काफ़ी बार ना परचेस कर लिया, इसलिए मैंने कोई टॉवल परचेस नहीं की। तो ये वाली आपको फिफ्टी रुपीज़ में मिलेगी और जो बड़ी वाली है वो आपको हंड्रेड रुपीज़ में कलेक्शन मिल जाएगा। काफ़ी अच्छी क्वालिटी में आपको सारा कलेक्शन मिल जाता है। भैया जी आपको सदर बाज़ार में बारह टूटी चौक रोड पे भी मिल जाते हैं। जैसे आप एंट्री करते हो तीसरी शॉप भैया जी की मिल जाती है। तो यहाँ पे आपको ये स्लीपर कलेक्शन बीच रोड में लगा हुआ था, वन फिफ्टी रुपीज़ प्राइस था। डेढ़ सौ रुपये में आपको ये इस तरह की स्लीपर्स मिल रही थी, काफ़ी अच्छी थी। ये प्लास्टिक वाली होती है, आप इन्हें पानी में भी पहन सकते हो। कुछ स्लीपर्स होती है ना पानी में बिल्कुल भी नहीं पहन सकते, एकदम ख़राब हो जाती है। तो ये बिल्कुल प्लास्टिक में थी, तो आप ले सकते हो। वन फिफ्टी रुपीज़ इनका प्राइस था। यहाँ पे ये सौ सौ रुपये की एक और सेल लगी हुई थी। एक भैया जी यहाँ पे नेट के कर्टन्स बेच रहे थे, नेट के पर्दे बेच रहे थे, बीच में ही भैया जी लगाते हैं हमेशा। और इसमें आपको देखिए जो ये गोल छल्ला होता है ना, पहले ये स्टील में आता था जिस पे जंग लग जाता था, अब ये प्लास्टिक के आने लग गया है। तो ये ऑप्शन मुझे काफ़ी अच्छा लगा। सौ रुपये प्राइस था, सौ सौ रुपये में आप ये कर्टन्स ले सकते हो। इसमें आपको सात फुट नौ फुट दोनों ही तरह के कर्टन्स मिल जाते हैं, दोनों साइजेस, कलर ऑप्शन बहुत सारे मिलते हैं। यहाँ पे एक भैया जी के पास लेसेस का पूरा भंडार था, इतनी लेसेस थी ना, मुझे बहुत सुंदर सुंदर लेसेस लग रही थी, लेकिन मेरे किसी काम की नहीं थी, मैं क्या करूँगी लेसेस का, लेकिन हाँ देखने में बहुत अच्छी लग रही थी लेसेस। तो देखिए ये वाइट वाली आपको दस रुपये मीटर के हिसाब से मिल रही थी और ये पतली वाली आपको पाँच रुपये मीटर के हिसाब से मिल रही थी। मतलब रेंज इनके प्राइस इतने अफोर्डेबल थे, इतनी सुंदर सुंदर लेसेस आपको पाँच रुपये मीटर दस रुपये मीटर के हिसाब से। और ये झल्लर वाली आप दुपट्टे में लगा सकते हो। हर तर, हर एक लेसेस जिस टाइप की भी लेसेस होती है वो सारा ही कलेक्शन भैया जी के पास अवेलेबल था लेसेस का। और इनके पास ना आपको नेक पैचेस भी मिल जाएंगे, पैच मिल जाएंगे जो आप सूट पे लगा सकते हो। गले बने बनाए दस दस रुपए में मिल रहे थे ये वाले गले, बताओ टेन रुपीज़ में आपको ये कलेक्शन मिल रहा है। इतना बढ़िया बढ़िया कलेक्शन था। और ये लेसेस का तो बहुत अच्छा कलेक्शन था, देख ही सकते हो आप कितनी प्रिटी प्रिटी लेस आपको यहाँ पे इतने अफोर्डेबल रेंज में मिल जाती हैं, ठीक है।
तो बहुत अच्छा लेसेस कलेक्शन भैया के पास आपको हर टाइप्स की लेस मिलेगी, छोटी पतली चौड़ी हर तरह की। एक साइड भैया ने यहाँ पे पतली वाली लेसेस की गुच्छी बनाई हुई थी जो भैया सेल कर रहे थे तीन रुपये मीटर के हिसाब से। बहुत अफोर्डेबल रेंज में आपको यहाँ पे कलेक्शन मिलता है। तीन रुपये मीटर के हिसाब से आप वैरायटी डिज़ाइन देखो, आपको तीन रुपये मीटर की हिसाब में कितने सारे कलर डिज़ाइन वैरायटी मिल रही है। तो काफ़ी अच्छा कलेक्शन आपको यहाँ पे लेसेस का मिल जाता है। बहुत ही अफोर्डेबल रेंज में ये सारी ही लेसेस कलेक्शन आपको मिल जाता है। जैसे मैंने आपको बताया कि सारा ही कलेक्शन आपको मेन रोड पे मिलने वाला है, ठीक है। तो आपको लोकेशन ढूंढने में कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। मेन रोड पे ही सारा कलेक्शन आपको देखने को मिलेगा। एक अंकल जी अंकल जी यहाँ पे देखिए, ये छोटे मोटे बर्तन लगाते हैं, रमचे लगाते हैं, तो सभी का प्राइस डिफरेंट था। और ये वुड वाले मुझे रमचे काफ़ी अच्छे लग रहे थे। तो देखिए अब मैं भैया जी के पास आ चुकी हूँ। ये वाले भैया जी भी आपको सदर बाज़ार में मिल जाते हैं कर्टेंस के साथ। इनके पास आपको हंड्रेड रुपीज़ में बहुत अच्छे नेट के कर्टेंस मिल जाते हैं। क्वालिटी काफ़ी अमेजिंग होती है। तो आप देख ही सकते हो सारे कलर डिजाइन ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। ए वन क्वालिटी के अगर आपको पर्दे चाहिए नेट के तो आप भैया के पास ज़रूर आ सकते हो। भैया को आप पहचान लो, भैया आपको सदर बाज़ार में भी बारह टोटी चौक वाले रोड पे मिल जाते हैं। जो सदर बाज़ार आते रहते होंगे उनको पता होगा। तो पूरे सदर बाज़ार में भैया जी ही यहाँ टॉवल और कर्टन्स लगाते हैं। तो ये वाले भैया जी Inderlok में भी लगाते हैं। कलेक्शन काफ़ी बढ़िया होता है इनके पास। देखिए एक एक सारे ही पर्दे इतने बढ़िया होते हैं। पीछे आपको सूट भी मिल जाएगी यहाँ पे भैया जी के पास। ये दूसरे भैया जी का कलेक्शन था, लेकिन इन्हीं के शॉप के पीछे लगा हुआ था। तो जो सूट मैंने आपको दिखाया थ्री फिफ्टी से स्टार्टिंग थी, सारी हाई रेंज भी आपको सूट मिल जाएगी। यहाँ पे आपको ये थर्टी थर्टी रुपीज़ के शुभ दीपावली के ये पैकेट्स मिल रहे थे। दस रुपये में दो आपको बिंदी के पत्ते मिल रहे थे, जो और जगह आपको दस का एक मिलता है, यहाँ पे आपको दस के दो मिल जाते हैं अच्छी पैकेजिंग के साथ। तो आप यहाँ से बिंदी ले सकते हो, इसमें आपको सभी टाइप्स की बिंदी मिल जाएगी। और यहाँ पे क्राउड देखो कितना ज़्यादा है। यहाँ पे लेसेस मिल रही थी और ये लेसेस के भैया बंडल बना के रखते हैं कुछ इस तरीके से। और ये सारी ही लेसेस आपको बीस रुपये पत्ते के हिसाब से मिल रही थी। मतलब आप कोई भी पीस यहाँ से लो आपको ट्वेंटी रुपीज़ का मिलेगा। काफ़ी अफोर्डेबल रेंज में इसमें आपको अच्छी क्वालिटी वाली जो हाईएस्ट प्राइस वाली होती है वो वाली लेसेस कलेक्शन भी मिल जाता है। तो और फिर यहाँ पे एक भैया जी ने फैब्रिक लगाया हुआ था, काफ़ी अच्छा लग रहा था फैब्रिक देखने में। तीस रुपये मीटर के हिसाब से आपको ये वाला फैब्रिक मिल रहा था। बीच मेन रोड में भैया जी ने ये लगाया हुआ था कलेक्शन। आप कलर देखो कितने प्रेटी प्रेटी कलर ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिल रहे थे। तो काफ़ी अफोर्डेबल रेंज में आपको ये सारा ही सारा कलेक्शन मिल रहा था। तीस रुपये मीटर के हिसाब से आप कोई भी ले सकते हो यहाँ से फैब्रिक। सभी फैब्रिक के कपड़े अलग अलग पैटर्न के हैं, कोई जॉर्जेट है, कोई शिफॉन है, कोई क्रीप है। तो इस तरह के फैब्रिक कलेक्शन आपको यहाँ पे मिलता है। और फैब्रिक के फैब्रिक के नाम पे क्या ये मार्केट में आपको हर एक चीज़ मिल जाती है। डिज़ाइनर सूट, डिज़ाइनर साड़ी, बच्चों का कलेक्शन, फुटवेयर कलेक्शन, घर से होम से रिलेटेड चीज़ें। तो ये शिमर वाला भी देखिए, ये भी तीस रुपये मीटर के हिसाब से मिल रहा था। इसके ब्लाउज वगैरह काफ़ी ट्रेंडिंग होते हैं। और व्यू आप देख सकते हो मार्केट का। अब ये सीधे जा रहा है मेट्रो स्टेशन के नीचे वाला रोड, ठीक है।
यहाँ पे एक छोटे से बच्चे ने यहाँ पे जैकेट लगाई हुई थी और जैकेट का प्राइस सुनकर काफ़ी शॉकिंग था। पचास रुपये में जैकेट मिल रही थी। साइजेस काफ़ी बड़े बड़े थे। पचास रुपये में कलेक्शन मिल रहा था जैकेट में। आपको पूरी मार्केट में अब जगह जगह विंटर कलेक्शन भी देखने को मिलेगा। शॉल मिल जाएगी आपको, गर्म स्वेटर मिल जाएगी, जैकेट मिल जाएगी, बच्चों का गर्म कलेक्शन देखने को मिलेगा। तो सारा ही कलेक्शन मार्केट में आ चुका है। तो देखो इस तरह का कलेक्शन आपको फिफ्टी फिफ्टी रुपीज़ में ये जैकेट का यहाँ पे मिल रहा था, काफ़ी अफोर्डेबल रेंज में। यहाँ पे देखिए साड़ी, ये जितनी भी आपको दिख रही है सब साड़ी है, प्रिंटेड साड़ी का कलेक्शन आपको मिलेगा। ए वन क्वालिटी में साड़ी होती है भैया, एक एक फ्रेश पीस को यहाँ पे ओपन करके डालते हैं। और टू फिफ्टी रुपीज़ प्राइस है, ढाई सौ रुपये में आपको प्रिंटेड वाली साड़ी मिल जाएगी। जो साड़ी आपको पसंद आती है आप परचेज़ कर सकते हो प्रॉपर तरीके से चेक करने के बाद, ठीक है। तो देखिए इतने अफोर्डेबल रेंज में आपको यहाँ पे साड़ी कलेक्शन मिल जाता है ढाई सौ ढाई सौ रुपये में। मुझे काफ़ी अच्छी लगी, बहुत सारी साड़ियाँ इसमें बहुत सुंदर सुंदर थी, मतलब उनका कोई जवाब ही नहीं था कि टू फिफ्टी रुपीज़ में इतनी अफोर्डेबल रेंज में आपको इतनी बढ़िया बढ़िया यहाँ पे साड़ी कलेक्शन मिल रहा था। क्राउड आप देख सकते हो चारों तरफ से कितना क्राउड था यहाँ पे, ठीक है। तो टू फिफ्टी रुपीज़ में जो साड़ी आपको पसंद आती है ना, कुछ साड़ियाँ ना सब फंसी हुई थी, अच्छे तरीके से दिख नहीं पा रही थी, भैया उसे निकाल के दे देंगे, पहले आप पसंद कर लो और फिर भैया अच्छे से चेक भी करा देंगे आपको, उसके बाद ही आप उसे परचेज़ करना। सभी में ब्लाउज पीस अटैच था, बिल्कुल ए वन क्वालिटी की साड़ी आपको यहाँ पे मिल रही थी। ये आंटी जी देखो कितनी बुरी तरीके से खींच रही है, निकल ही नहीं पा रही थी ये साड़ी। तो इस तरह का कलेक्शन आपको काफ़ी अफोर्डेबल रेंज में यहाँ पे मिल जाता है। टू फिफ्टी रुपीज़ में देखिए इतनी वैरायटी आपको मिलेगी। अगर आपको टू फिफ्टी रुपीज़ में कहीं कलेक्शन मिलता भी है साड़ी का तो इतनी वैरायटी आपको देखने को नहीं मिलती है। तो यहाँ पे आपको वैरायटी के साथ साथ कलेक्शन भी काफ़ी अफोर्डेबल प्राइस में मिल जाता है। तो देखिए इस तरह का कलेक्शन आपको ये साड़ी का हमेशा ही मिलता है, किसी भी थर्सडे आओ आपको अगर पटरी मार्केट लगी हुई है तो ये सारा कलेक्शन मिलता ही मिलता है। एक और चीज़ मैं आपको सजेस्ट कर देती हूँ, अगर पटरी मार्केट नहीं लगती है तो अंदर जो शॉपें हैं वो सारी शॉप खुली हुई होती है। तो अगर आपको पटरी मार्केट नहीं मिलती है लगी हुई तो आप अंदर शॉप में विजिट कर सकते हो, वहाँ भी आपको सारा अफोर्डेबल रेंज में कलेक्शन मिलेगा। साड़ी वाले भैया के साथ में एक भैया ने यहाँ पे बॉयज़ के लोवर लगाए हुए थे, कुछ कलेक्शन इसमें गर्ल्स का भी था। काफ़ी अफोर्डेबल रेंज में भैया यहाँ पे लोवर सेल कर रहे थे। पहले आप लोवर्स देख लो कितने बढ़िया बढ़िया डिजाइन के हैं, सभी पे आपको कॉपी मिल जाएगी एडिडास की। तो सभी पे आपको देखिए इस तरह का पैटर्न लिखा हुआ मिल जाएगा, लेकिन मुझे काफ़ी अच्छे लगे। और देखियो काफ़ी कलेक्शन था भैया के पास, कलर ऑप्शन भी ना इसमें काफ़ी सारे थे। और टू हंड्रेड रुपीज़ प्राइस था, दो सौ रुपये में आपको ये वाले पजामे मिल रहे थे यहाँ पे, पजामे ट्राउज़र जो भी आप इन्हें कहते हो। तो बॉयज़ का इस तरह का कलेक्शन आपको टू हंड्रेड रुपीज़ में मिल रहा था। बहुत अच्छा कलेक्शन था, हर एक कलर डिज़ाइन था। और गर्ल्स के लिए देखिए ये पिंक कलर का ये गर्ल्स ले सकती है और काफ़ी काफ़ी सुंदर लग रहे थे, एकदम फ्रेश क्वालिटी में। कलर डिज़ाइन ऑप्शन ना बहुत सारे थे भैया जी के पास।
और एक वाइट कलर का था, मुझे काफ़ी प्रिटी लग रहा था, एक आंटी जी ले रही थी तो वो एक ही पीस था, अदरवाइज़ वो नहीं लेती आंटी जी, तो मैं उसे परचेज़ करती। अभी मैं आपको दिखाती हूँ, टू हंड्रेड रुपीज़ में इतना बढ़िया लग रहा था ना, उस पर प्रिंट ही तो ये वाला, तो देखिए साइड में लिखा हुआ भी था। और इसका एक और पीस था, वो कुछ डिफरेंट डिज़ाइन था, था उस पर कोई स्टेन लगा हुआ था, ठीक है। तो अगर आप वाइट कलर के आप कोई पीसेस वगैरह लेते हो, वैसे तो कुछ भी लो ना, उसको प्रॉपर तरीके से चेक करो, उसके बाद ही परचेस करो, क्योंकि क्या होता है ना, इतना सारा कलेक्शन ऐसे पड़ा हुआ होता है तो यहाँ पे ही कुछ लग जाता है। भैया लोग तो एकदम फ्रेश मटेरियल लेके आते हैं, लेकिन यहीं पे पीसेस कुछ गंदे हो जाते हैं और कुछ स्टेन ऐसे होते हैं जो नहीं छूटते हैं। तो ये वाला देखिए, ये बिल्कुल ना विंटर के लिए था, गर्म वाला, अंदर इसमें इतना सॉफ्ट फर वाला फैब्रिक था। काफ़ी अफोर्डेबल रेंज में आपको टू हंड्रेड रुपीज़ में यहाँ पे बॉयज़ गर्ल्स के लोअर मिल रहे थे। कलेक्शन बहुत प्रीटी लगा मुझे यहाँ पे। चलिए अब आगे चलते हैं और आगे का कलेक्शन भी देख लेते हैं। ये सब तो मैंने आपको दिखा दिया है, बहुत अफोर्डे अफोर्डेबल रेंज पे आपको यहाँ पे सभी चीज़ें मिल जाती है। बस आपको यहाँ पे अपने फ़ोन और पर्स का ध्यान रखना है, क्योंकि यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा चोरी होती है। अगर आपको नहीं पता है, आप फर्स्ट टाइम आते हो, कोई आपको सजेस्ट नहीं करता है, तो आपका फ़ोन पर्स चोरी हो सकता है। पजामे वाले भैया जी के साथ एक भैया ने यहाँ पे शॉप लगाई हुई थी, जिनके पास आपको सारा ही बच्चों का गर्म कलेक्शन देखने को मिलेगा, baby girls and baby boys दोनों के लिए ही। न्यू बॉर्न बेबी से लेकर पाँच से सात साल तक के आपको ये विंटर कलेक्शन देखने को मिल जाता है। इसका एक पीस का प्राइस हंड्रेड रुपीज़ था, सौ रुपये में आप एक पीस ले सकते हो। काफ़ी अफोर्डेबल रेंज में आपको यहाँ पे काफ़ी अच्छी क्वालिटी की चीज़ें मिल जाती है। सारे ही आप स्वेटर, हाई नेक, इसमें जैकेट, हर तरह का मिक्स कलेक्शन होता है, पजामी मिल जाएगी। तो सौ रुपये का एक पीस ले सकते हो। कलेक्शन इम्पोर्ट वाला जो होता है ना, इम्पोर्ट फैब्रिक जो होता है ना, वो इसमें कलेक्शन मिक्स हुआ होता है। तो देखिए आपको वूलन वाले स्वेटर भी मिल जाएंगे जो ऊन वाले होते हैं दिखने में। इसका प्राइस भी सेम ही था, सौ रुपये का एक पीस आप यहाँ से कोई भी ले सकते हो। काफ़ी अफोर्डेबल रेंज पे आपको ये कलेक्शन मिल रहा था। यहाँ पे एक भैया जी कैप कलेक्शन लगाते हैं, जिनके पास आपको सारी बच्चों की कैप मिल जाएगी हर डिजाइन में, हर कलर डिजाइन में आपको भैया जी के पास यहाँ पे कैप कलेक्शन देखने को मिलेगा। चलिए मैं आपको दिखा देती हूँ। देखिए काफ़ी प्रीटी प्रीटी आपको कैप कलेक्शन यहाँ पे जस्ट ओनली फिफ्टी रुपीज़ में मिलता है। यहाँ पे आप कुछ भी ले लो, यहाँ से पचास रुपये में आपको कैप कलेक्शन ये मिल जाएगा। इसमें आपको समर वाली भी मिल जाएगी, वूलन वाली भी मिल जाएगी। अगर आपको गोल में चाहिए, राउंड में चाहिए, मतलब जितनी भी तरह की टोपी होती है ना बच्चों की, वो सब आपको यहाँ पे मिलेगी, ठीक है। मंकी कैप भी आपको यहाँ पे मिल जाती है और प्राइस वही सेम होने वाला है। तो काफ़ी अफोर्डेबल रेंज में आपको यहाँ पे कैप कलेक्शन मिल जाता है। पैकेजिंग बहुत अच्छी होती है। कुछ पीसेस क्या होता है ना, हम लोग ही देखते हैं या कोई और देखता है ना, पन्नी में से निकाल के बस ऐसे ही फेंक देते हैं, ठीक है। आप कोई भी सामान देखा करो प्लीज़ उसको अच्छे से भैया का रख दिया करो, ऐसे फेंका नहीं करो निकाल के चीज़ें। तो ये भी आपको पचास पचास रुपये में न्यू बॉर्न बेबी के स्वेटर्स मिल रहे थे। तो काफ़ी अच्छा कलेक्शन था यहाँ पे। फिफ्टी फिफ्टी रुपीज़ में आपको न्यू बॉर्न बेबी का कलेक्शन भी मिल जाता है। और यहाँ पे फैब्रिक में देखो क्या हाल हुआ हुआ है, फैब्रिक ऐसे फंसे पड़े थे। काफ़ी अफोर्डेबल रेंज में यहाँ पे भैया ने सेल लगाई हुई थी।
आपको मिल रहा है तीस रुपये का, ठीक है।
लो तीस रुपए का तीस रुपए का टुकड़ा। हेलो तीस में तीस में तीस।
अब मैं आपको दिखाने वाली हूँ, जब हम मेट्रो स्टेशन गेट नंबर फाइव से एग्जिट करते हैं जो कलेक्शन होता है वो सारा कलेक्शन अब आपको देखने को मिलने वाला है। यहाँ पे आपको ज़्यादातर फैब्रिक मिलता है और कभी-कभी यहाँ पे डिजाइनर साड़ी, डिजाइनर लहंगा और डिजाइनर सूट भी आ जाते हैं। तो काफ़ी अच्छा कलेक्शन यहाँ मिलता है। ये जितना भी फैब्रिक यहाँ पे लगा हुआ है भैया ने सेल लगाई हुई है तीस रुपये मीटर के हिसाब से। तो आप इसमें से कोई भी फैब्रिक ले सकते हो, फिर वो नेट हो, शिफॉन हो, जॉर्जेट हो, किसी भी तरह का मटेरियल हो, तीस रुपये मीटर के हिसाब से आपको मिल जाएगा। ये वाला फैब्रिक मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा था। तो देखिए ये भी आपको थर्टी रुपीज़ मीटर के हिसाब से मिल रहा था और इसमें आपको दो तीन कलर ऑप्शन भी देखने को मिल रहे थे। यहाँ पे आपको सभी टाइप्स के फैब्रिक मिल जाते हैं। काफ़ी अफोर्डेबल रेंज में आपको सारा कलेक्शन मिल जाता है। तीस रुपये मीटर के हिसाब से आप इसमें से कोई भी फैब्रिक ले सकते हो। भैया आपको एक मीटर भी फैब्रिक दे देंगे। अगर आप एक मीटर फैब्रिक लेना चाहते हो तो आपको एक मीटर फैब्रिक भी यहाँ पे मिल जाता है। काफ़ी अफोर्डेबल रेंज में आपको यहाँ पे सभी टाइप्स का फैब्रिक मिल जाते हैं। और यहाँ पे आपको एक चीज़ और मिल जाती है, यहाँ पे आपको कोई ऐसा फैब्रिक नहीं है जो आपको कहीं नहीं मिल रहा हो ना, आप इंदरलोक मार्केट आ सकते हो, आपको यहाँ पे सभी टाइप्स के फैब्रिक देखने को मिल जाएगी। तो इतने अफोर्डेबल रेंज में आपको यहाँ पे देखिए तीस रुपये मीटर के हिसाब से कुछ कपड़ों के तो अरज इतने ज़्यादा बड़े होते हैं इन तीस रुपये मीटर में कि आप एक मीटर में भी अपनी कुर्ती बना सकते हो, बनवा सकते हो। तो इस तरह का कलेक्शन आपको यहाँ पे फैब्रिक का मिलता रहता है। काफ़ी अफोर्डेबल रेंज में आपको सभी चीज़ें मिल जाती हैं। मार्केट का व्यू आप देख सकते हो। ये है गेट नंबर फाइव इंदरलोक का मेट्रो स्टेशन का। यहाँ से आप एग्जिट करके ये सारा कलेक्शन देख सकते हो। आपको बड़ा बड़ा लिखा हुआ भी मिल जाएगा इंदरलोक, ठीक है। तो देखिए आपको ना इसमें कोई ऐसा कलर नहीं है जो इसमें ना हो। क्राउड काफ़ी ज़्यादा था और मार्केट लेट लगी थी। इस बार देखते हैं मार्केट कितने बजे लगती है, क्या होता है, मार्केट लगती भी है या नहीं लगती है। तो सारी अपडेट पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मैं मार्केट पहुंचते ही आपको अपडेट दे दूंगी कि मार्केट लगी है या नहीं लगी है या लगने वाली है, ठीक है। ये जो मैं आपको अब फैब्रिक दिखा रही हूँ ये आपको मिलेगा बीस रुपये मीटर के हिसाब से। तो ये भैया के पास काफ़ी अच्छा फैब्रिक था। ये वाले भैया आपको सदर बाज़ार में भी मिल जाते हैं। तो मैं आपको सदर बाज़ार में भी दिखाऊंगी कि भैया के पास कितना अच्छा कलेक्शन होता है फैब्रिक का। तो ये सेम ही कलेक्शन के साथ भैया सदर बाज़ार भी आते हैं। तो देखिए बीस रुपये मीटर के हिसाब से ये सारा कलेक्शन आपको मिल रहा था। क्राउड आप चारों तरफ से देख सकते हो। इसमें आपको सभी टाइप्स के फैब्रिक और एकदम ए वन क्वालिटी के फैब्रिक थे, एकदम फ्रेश पीसेस के सारे ही थान थे। तो काफ़ी अफोर्डेबल रेंज में आपको यहाँ पे भैया देखिए मीटर के हिसाब से नाप के दे देंगे। मेट्रो स्टेशन की स्टेयर से आप गेट नंबर फाइव से एग्जिट करोगे और आपको भैया मिल जाएंगे। अब यहाँ पे एक भैया ने फैब्रिक लगाया हुआ है, इनके पास आपको मिक्स तरह का फैब्रिक मिलेगा, ठीक है। इनके पास ना सभी के प्राइस अलग-अलग थे, क्योंकि ये जितना भी फैब्रिक डला हुआ है, कोई एक मीटर का पीस है, कोई दो मीटर का, कोई चार का, कोई पाँच का, तो सभी के प्राइस अलग-अलग थे। तो मैं एक दो का आपको प्राइस बता देती हूँ। ये जो आपको ब्लाउज पीस वाला फैब्रिक दिख रहा है ना, तो ये भैया ट्वेंटी रुपीज़ का सेल कर रहे थे, अभी अच्छे से खोल के। इसमें ना आपको फ्रंट एंड बैक दोनों बना हुआ मिल जाएगा और आप इसका काफ़ी अच्छा ब्लाउज बना सकते हो। काफ़ी अफोर्डेबल रेंज में आपको ये वाला कलेक्शन यहाँ पे बीस रुपये का, तीस रुपये का, चालीस रुपये का अलग अलग प्राइस रेंज में कलेक्शन मिल रहा था। बहुत अफोर्डेबल रेंज में आपको यहाँ पे फैब्रिक कलेक्शन मिल जाता है। ये कलेक्शन आपको मेट्रो स्टेशन से एग्जिट करने के बाद ही मिलेगा। कुछ भी आपको पूछना हो आप मुझे कमेंट कर सकते हो, कमेंट में मैं आपका रिप्लाई कर दूंगी। कोई भी क्वेरी हो कमेंट कर लेना, कमेंट में मैं आपका रिप्लाई कर दूंगी, ठीक है। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल सब्सक्राइब कर लेना। और आज की वीडियो में मैं आपको एक और वीडियो का कलेक्शन दिखाने वाली हूँ। तो देखिए यहाँ पे आपको सारा फैब्रिक कलेक्शन मिलता है और सभी चीज़ें मिल जाती है। अब क्या होता है ना, सदर बाज़ार मार्केट में भी आपको ये सभी चीज़ें मिलने लगी हैं बारह टोटी चौक वाले रोड पे। तो अगर आपको फैब्रिक से रिलेटेड आप इंदरलोक नहीं आ पाते हो तो आप सदर बाज़ार भी आ सकते हो, वहाँ पे ये कलेक्शन ले सकते हो। तो देखते हैं वीडियो सदर बाज़ार की।
पहले आपको पर्दे वाले भैया मिलेंगे, सौ रुपये से स्टार्टिंग हो जाती है, सात फुट नौ फुट सभी टाइप्स के आपको पर्दे मिल जाते हैं यहाँ पे। अब मैं आ गई हूँ डिजाइनर फुटवा फुटवेयर वाले कलेक्शन वाले भैया जी के पास, जिनके पास क्राउड इतना ज़्यादा था, फिर भी मैंने आपको बहुत सारा फुटवेयर कलेक्शन दिखा दिया। One fifty बस सॉरी टू हंड्रेड रुपीज़ में आपको ये वाला कलेक्शन मिल रहा है। दो सौ रुपये में सेल लगी हुई थी। वन फिफ्टी रुपीज़ में बच्चों का कलेक्शन था, तो दो प्राइस थे, one fifty and two hundred rupees. ये सारा ही कलेक्शन आपको दो सौ रुपये में मिलेगा। बहुत ही ज़बरदस्त फुटवेयर कलेक्शन आपको यहाँ पे मिल जाता है। ग्रीन मार्केट के बिल्कुल बाहर आपको ये वाला सारा कलेक्शन देखने को मिलेगा। ए वन क्वालिटी का आपको यहाँ पे heel collection, transparent, party wear, हर तरह का कलेक्शन आपको यहाँ पे अफोर्डेबल रेंज में मिल जाता है। तो देखिए ये सारे ही आपको फ्लैट अगर आप लेना चाहते हो फ्लैट मिल जाएगी। पार्टी वियर ये सिल्वर वाली देखिए कितनी प्रिटी लग रही है, बहुत सुंदर थी। टू हंड्रेड रुपीज़ में आपको इस तरह की पार्टी वियर यहाँ पे फुटवेयर कलेक्शन ऑलवेज मिलता रहता है संडे वाले दिन। ये सारा ही कलेक्शन आपको सिर्फ और सिर्फ संडे के दिन मिलता है। और ये वाली शॉप लगती है दस बजे से, दस बजे आपको लगी हुई मिलेगी। उससे पहले अगर आप आते हो तो आपको लगी हुई नहीं मिलेगी ये शॉप। तो तब तक आप सदर बाज़ार घूम सकते हो। सदर बाज़ार घूमने के बाद आप इस मार्केट में आ सकते हो, ठीक है। बिल्कुल रोड पर ही मिलेगी आपको। और इस पर देखो बटरफ्लाई बन रही थी पीछे और ये बाइंड करने वाली थी। बहुत प्रिटी प्रिटी आपको यहाँ पे फुटवेयर कलेक्शन मिल जाता है गर्ल्स का, वुमेन्स का, तो ठीक है। और वहाँ पे बच्चों का कलेक्शन लगा हुआ है, वो आपको वन फिफ्टी रुपीज़ में मिल जाएगा। One fifty and two hundred rupees price होता है। हर संडे को प्राइस रेंज चेंज होती है क्योंकि हर संडे को कलेक्शन चेंज आता है। अब मैं दूसरे भैया के पास आ चुकी हूँ फुटवेयर वालों के। इनके पास आपको टू हंड्रेड रुपीज़ में इस तरह का कलेक्शन देखने को मिलेगा। सभी टाइप्स की बैली मिल जाएगी। इन अंकल जी के पास भी हंड्रेड रुपीज़ से स्टार्टिंग हो जाती है, तो आपको मैं हंड्रेड रुपीज़ वाली रेंज भी दिखाऊंगी अभी। तो ये वाली आपको वन फिफ्टी रुपीज़ में मिलेगी। जो शूज़ कलेक्शन है वो आपको two hundred rupees and two fifty rupees में मिलेगा। तो आपको अंकल जी के पास सभी चीज़ मिलेगी। यहाँ पे आपको देखिए बूट मिल जाते हैं, हाई हील्स वाले बूट मिल जाते हैं, हर तरह का कलेक्शन अवेलेबल होता है। फ्लैट आपको स्लीपर चाहिए वो मिल जाती है, बैली मिल जाती है, हर एक चीज़ अंकल जी के पास अवेलेबल होती है। प्राइस रेंज हंड्रेड रुपीज़ से स्टार्टिंग होके लास्ट प्राइस अंकल जी के पास टू फिफ्टी रुपीज़ होता है, ठीक है। टू फिफ्टी रुपीज़ से ज़्यादा का कलेक्शन बहुत ही रेयर आता है, वरना अदरवाइज आपको hundred, one fifty, two hundred and two fifty rupees का ही सारा कलेक्शन देखने को मिलता है। तो इस तरह की हील वाली आपको सैंडल यहाँ पे वन फिफ्टी रुपीज़ में मिल जाती हैं। पीछे आप देख सकते हो कितनी अच्छी अच्छी आपको यहाँ पे चप्पल है, स्लीपर्स, फुटवेयर कलेक्शन मिल जाता है। और अगर आप ऑफिस गोइंग हो तो आपको ऑफिस गोइंग के लिए भी यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिलते हैं। अब मैं दूसरे भैया के पास आई और यहाँ पे मुझे फुटवेयर कलेक्शन बहुत अमेजिंग लग रहा था। आप देख सकते हो कितनी बढ़िया बढ़िया फुटवेयर कलेक्शन था। ये वाली देखो कितनी मस्त लग रही है। सौ रुपये इनका प्राइस था, हंड्रेड रुपीज़। हंड्रेड रुपीज़ में आपको ये वाला कलेक्शन मिल रहा था। बहुत अफोर्डेबल रेंज में आपको यहाँ पे फुटवेयर कलेक्शन मिल जाता है। सौ सौ रुपये में इतनी वैरायटी मिल जाती है। ए वन क्वालिटी का कलेक्शन होता है। भैया जस्ट अभी खोल ही रहे थे, देखिए पीछे सारे बॉक्सेस है और ये एक एक पीस ना बॉक्स में पैक होता है। तो काफ़ी ज़बरदस्त कलेक्शन आपको इतने अफोर्डेबल रेंज में यहाँ पे मिल जाता है। आप कभी भी संडे को आओगे ना तो ये सारा ही कलेक्शन आपको मिलता रहता है। ऐसा नहीं है कि यार किसी किसी संडे मिलता है, हर संडे को आपको ये वाली चीज़ें मिलती रहती है। तो लेकिन प्राइस में बार्गेनिंग नहीं होगी क्योंकि पहले ही भैया ने इतना अफोर्डेबल रेंज कर रखा है। यहाँ पे सौ रुपये में आपको कलेक्शन मिल रहा है, बहुत अच्छा कलेक्शन था। अब यहाँ पे एक और अंकल जी ने सेल लगाई हुई थी जिसमें आपको सभी टाइप्स की हील कलेक्शन मिल जाएगी, शूज़ मिल जाएगी, बूट मिल जाएगी, हर तरह का कलेक्शन आपको सौ रुपये में मिल रहा था। तो इसमें मिक्स कलेक्शन था, पार्टी वियर आपको स्लीपर्स मिल जाएगी, प्लेन स्लीपर्स मिल जाएगी, नॉर्मल वियर मिल, मिल जाएगी, बूट मिल जाएगी, लॉन्ग बूट मिल जाएगी, शॉर्ट बूट मिल जाएगी, हर एक चीज़ यहाँ पे सौ रुपये में थी। तो इस तरह का कलेक्शन आपको सौ रुपये में आप ले सकते हो। अपना साइज़ वगैरह चेक करके लेना अच्छे से, दोनों को एक बार पैर में पहन के देखना, उसके बाद ही परचेस करना। कुछ चीज़ों में डिफेक्ट होते हैं। और एक बार मैंने यहाँ से एक परचेस की थी ना, तो एक पैर तो जो मैंने डाला था वो ठीक था, अब घर पे आके मैंने दोनों डाल के देखी ना तो मेरा पैर साइड में भाग रहा था, तो वो सौ रुपये मेरे वेस्ट ही गए, कोई पहनने लायक ही नहीं है वो बिल्कुल भी। तो इस तरह से आप चेक कर लेना, मैंने आपको बता दिया, दोनों को आप पैर में डाल के देख लेना, तो काफ़ी अच्छा कलेक्शन मिल जाता है। ये नॉर्मल वियर आप पहन सकते हो घर में। अब यहाँ पे एक भैया जी शूज़ लगाते हैं, टू फिफ्टी रुपीज़ का कलेक्शन सेल करते हैं भैया जी। टू फिफ्टी रुपीज़ में बहुत अच्छा आपको यहाँ पे शूज़ कलेक्शन मिल जाता है और ये काफ़ी लॉन्ग टाइम चल जाते हैं। अफोर्डेबल रेंज में आपको बिल्कुल ए वन क्वालिटी के सारे शूज़ कलेक्शन मिल जाएगी। सभी साइजेस अवेलेबल होते हैं, छोटे से लेकर आपको सारे ही बड़े साइजेस भी यहाँ पे मिल जाते हैं। इनके साइड में भैया जी यहाँ पे कप लगाते हैं, जिनके पास आपको क्रॉकरी आइटम्स की सभी चीज़ें मिल जाती है। ज़्यादातर पचास रुपये के छः कप भैया के पास प्राइस रेंज स्टार्टिंग है और आपको सौ रुपये छः वाले भी, वन फिफ्टी रुपीज़ के छः पीसेस वाले भी, हर तरह का कप कलेक्शन मिल जाता है। बाउल मिल जाते हैं। क्राउड काफ़ी ज़्यादा था क्योंकि इस टाइम दिवाली पे काफ़ी ज़्यादा क्राउड रहता है इन सब चीज़ों पे। यहाँ पे आपको बीस बीस रुपए में ये लेसेस का पूरा बंडल मिल जाता है। काफ़ी सारी इसमें दस से पंद्रह मीटर लेस होती है, डोरी होती है, तो लेस डोरी सारा ही मिक्स कलेक्शन होता है। आप देख सकते हो, कोई सा भी आप लो बीस रुपये में आपको मिलेगा, ठीक है।
अफोर्डेबल रेंज में मिल जाता है। यहाँ पे भैया जी ने चूड़े लगाए हुए हैं। ये जो मैं आपको चूड़ा दिखा रही हूँ ना, चूड़ा कह लो आप इसे या बैंगल सेट कह लो, सौ रुपये में आपको मिल जाएगा ये। तो ये लुकिंग वाइज तो चूड़ा होते हैं, लेकिन आप इसे साड़ी के मैचिंग में पहन सकते हो। काफ़ी अफोर्डेबल रेंज में सौ सौ रुपये में आपको ये सारा कलेक्शन मिल जाता है। तो यहाँ पे देखिए आपको शूज़ मिलेंगे बॉयज़ के, टू फिफ्टी रुपीज़ प्राइस था और ये भैया जी ने सेल लगाई हुई थी। ये चीज़ें आपको कभी कभी मिलती है संडे वाले दिन। तो इस तरह का कलेक्शन आपको संडे वाले दिन देखने को मिल जाता है। टू फिफ्टी रुपीज़ में आपको बॉयज़ के इस तरह शूज़ मिल रहे हैं। तो आप अकॉर्डिंग टू प्राइस काफ़ी अच्छे कलेक्शन था, क्योंकि बॉयज़ का कलेक्शन है ज़्यादातर महंगा ही मिलता है शूज़ का। तो यहाँ पे टू फिफ्टी रुपीज़ में आपको ये वाला कलेक्शन मिल रहा है, ठीक है, अकॉर्डिंग टू प्राइस। तो अगर आपको पसंद आते हैं आप अपना साइज़ वगैरह चेक करके ले सकते हो। और ये जो मैं आपको सैंडल दिखा रही हूँ ना बॉयज़ की, ये टू हंड्रेड रुपीज़ में मिलेगी, ठीक है। दो सौ ढाई सौ रुपये प्राइस था, दो प्राइस थे भैया के। ये वाला कलेक्शन आपको टू हंड्रेड रुपीज़ में मिलेगा। शूज़ का कलेक्शन आपको टू फिफ्टी रुपीज़ में मिलेगा। लेकिन कलेक्शन काफ़ी अच्छा लगा, बिल्कुल फ्रेश क्वालिटी का सारा मटेरियल था यहाँ पे। ऐसा नहीं था कोई भी रीयूज्ड या चीप मटेरियल था, चीप मटेरियल बिल्कुल नहीं था। ए वन क्वालिटी के सारे पीसेस थे। बारह टोटी चौक पे रोड पे आपको यहाँ पे सारे फैब्रिक कलेक्शन में मिल जाते हैं। तीस रुपये मीटर के हिसाब से ये वाले भैया यहाँ पे सेल कर रहे थे। थर्टी रुपीज़ मीटर के हिसाब से आपको ये वाले फैब्रिक मिल जाएंगे। इसमें सभी टाइप्स के फैब्रिक अवेलेबल थे। काफ़ी अफोर्डेबल रेंज में आपको यहाँ पे कलेक्शन मिल जाता है। फैब्रिक से रिलेटेड भी आपको किसी भी टाइप का फैब्रिक चाहिए ना, वो अब यहाँ पे आपको मिल जाता है। पहले क्या होता था तो सदर बाजार में सिर्फ वैसी चीज़ें मिलती थी, होम डेकोर एंड और चीज़ें, लेकिन अब यहाँ पे आपको फैब्रिक से रिलेटेड चीज़ें भी मिल जाती है संडे वाले दिन। तो देखिए कितने अच्छे अच्छे फैब्रिक है, ए वन क्वालिटी के थान के सारे पीसेस थे। जितना मीटर आप लेना चाहते हो भैया से ले सकते हो, एक मीटर भी भैया आपको दे देंगे। थर्टी रुपीज़ मीटर के हिसाब से ये सारा कलेक्शन आपको मिल जाता है अफोर्डेबल रेंज में। चलिए चलते हैं दूसरे भैया जी के पास।
बीस रुपए मीटर केवल बीस। ओए वाइट है।
फैब्रिक वाले भैया जी के प्राइस आपने सुन लिए होंगे। बीस रुपए मीटर के हिसाब से आपको ये सारा कलेक्शन मिल रहा था। ये वाली आप नेट देख सकते हो कितनी प्रीटी लग रही है। आप इसका सूट साड़ी कुछ भी बना सकते हो, लहंगा वगैरह, और इस पे आपको मोती का काम मिल जाएगा। पूरे पे आपको मोती लगे हुए मिलेंगे। बीस रुपए मीटर के हिसाब से आपको ये वाला कलेक्शन मिल रहा था। भैया के पास जितना भी कलेक्शन था यहाँ पे बीस रुपए मीटर के हिसाब से मिल रहा था। चाहे आप कोई भी कलेक्शन लो, बीस रुपए मीटर के हिसाब से आप ले सकते हो। एक मीटर भी भैया आपको दे देंगे। काफ़ी अच्छा कलेक्शन यहाँ पे लगा हुआ था। तो इन भैया जी के पास भी ना हर संडे वाले दिन आपको फैब्रिक मटेरियल ही मिलेगा। हर टाइप्स का फैब्रिक मटेरियल अवेलेबल होता है। सभी टाइप्स की नेट भी आपको मिल जाती है। अफोर्डेबल रेंज में आपको ये सारा फैब्रिक कलेक्शन इनके पास मिल जाता है। तो देखिए ये सभी के फैब्रिक ना डिफरेंट डिफरेंट है। ये एक सेम पैटर्न के फैब्रिक नहीं है। किसी का फैब्रिक बनारसी है, कोई जॉर्जेट है, कोई साटन मटेरियल है, नेट मटेरियल है, हर तरह का मटेरियल इसमें मिक्स था, ठीक है। और यहाँ पे भैया कुर्ती के कपड़े भी सेल कर रहे थे, तो इसमें ना आपकी कुर्ती बन जाएगी। और अगर आप हेल्थी हो ना तो भी आपकी एक अच्छी कुर्ती बन जाएगी। सिक्सटी रुपीज़ प्राइस था। फ्रंट बैक देखिए पूरी कुर्ती आपको मिलेगी। काफ़ी अच्छी लगी मुझे according to price. Sixty rupees में कंप्लीट कुर्ती आपकी बनके तैयार हो जाएगी। तो देखिए इस तरह की कुर्ती कलेक्शन के फैब्रिक भी भैया के पास अवेलेबल होते हैं यहाँ पे। और ये सभी टाइप्स का फैब्रिक मैंने आपको दिखा दिया है। बहुत ही अफोर्डेबल रेंज में आपको यहाँ पे मिल रहा था। यहाँ पे भैया ये देखिए कितना बड़ा इसका अरज है।
चालीस रुपये मीटर के हिसाब से भैया ये वाला फैब्रिक सेल कर रहे थे, फोर्टी रुपीज़ मीटर के हिसाब से आपको इस तरह का फैब्रिक मिल जाएगा। और ये वाले फैब्रिक की ड्रेस मैंने मीशो वगैरह पे भी देखी है, तो ये वाला फैब्रिक ना काफ़ी ज़्यादा ट्रेंडिंग में है, तो आप ले सकते हो। इनके अरज काफ़ी ज़्यादा थे, तो अफोर्डेबल प्राइस में आपको यहाँ पे फैब्रिक कलेक्शन भी मिल जाता है। ब्लैक वाला भी काफ़ी प्रीटी लग रहा था, अगर आप इसकी कुर्ती बनाते हो तो काफ़ी सुंदर लगने वाली है। चालीस रुपये मीटर के हिसाब से आपको ये वाला फैब्रिक मिल जाता है। फैब्रिक की क्वालिटी आप पास से देख सकते हो, बहुत ही अमेजिंग थी। येलो वाला भी बहुत अच्छा लग रहा था। भैया के पास हर संडे को आपको काफ़ी अच्छे अच्छे डिफरेंट फैब्रिक देखने को मिल जाते हैं अफोर्डेबल रेंज में। तो देखिए इस तरह का कलेक्शन भैया के पास हमेशा ही लगा रहता है। ये सारी ही मार्केट का कलेक्शन आपको संडे वाले दिन मिल जाएगा। और यहाँ पे भैया जी ने एक और फैब्रिक लगाए हुए थे, ये रियॉन मटेरियल था। तो देखिए ये वाला मटेरियल रियॉन मटेरियल था और इसकी भी कुर्ती काफ़ी ज़्यादा ट्रेंडिंग में है, मीशो पे भी अदर साइट्स पे भी। तो ये आपको चालीस रुपये मीटर के हिसाब से मिलेगा। फोर्टी रुपीज़ मीटर के हिसाब से आपको ये वाला फैब्रिक मिल रहा था। भैया के पास आपको शिमर भी मिल जाएगी, शिमर वाला फैब्रिक काफ़ी कॉस्टली मिलता है। यहाँ पे आपको गोल्डन सिल्वर शिमर भी चालीस रुपये मीटर के हिसाब से मिल जाएगी। और इस वाले फैब्रिक में नीचे कुछ इस तरह से एम्ब्रॉयडरी वर्क हुआ हुआ था। फोर्टी रुपीज़ मीटर के हिसाब से आपको ये वाला फैब्रिक भी मिल रहा था। काफ़ी अफोर्डेबल और अफोर्डेबल रेंज में आपको यहाँ पे सारा ही फैब्रिक कलेक्शन मिल जाता है और आपको काफ़ी अच्छा फुटवेयर कलेक्शन मिल जाता है और और सभी चीज़ें आपको यहाँ पे सदर बाज़ार में मिल जाती है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल सब्सक्राइब कर लेना। बाय।